Radio Hindustan.
Vande Mataram radio Hindustan RJ Rajni लेकर आई आपके लिए Uttarakhand का पारंपरिक lokparva Harela. Harela Uttarakhand का पारंपरिक lokparva है। Harela पर्व प्रकृति को समर्पित प्रसिद्ध lokparva है। हर साल Harela पर्व कर्क संक्रांति को श्रावण मास के पहले दिन मनाया जाता है। त्योहार के ठीक दस दिन पहले Harela बोया जाता है, लेकिन कुछ लोग ग्यारह दिन को Harela बोते हैं। यह पर्व Uttarakhand के कुमाऊं मंडल में विशेष रूप से मनाया जाता है। Harela घर में ही लगाया जाता है। Harela पर्व साल में तीन बार मनाया जाता है। पहला चैत मास में, दूसरा सावन मास में और तीसरा अश्विन यानी कि कंवार मास में। Harela बोने के लिए Harela त्यौहार से 12 से 15 दिन पहले से तैयारियां शुरू हो जाती हैं। घर के पास साफ जगह से मिट्टी निकालकर सुखाई जाती है और उसे छानकर रख लिया जाता है। Harela में सात या पांच किस्म के अनाज को मिलाकर बोया जाता है। इसमें धान, मक्की, उड़द, गहत, तिल और भट्ट शामिल होते हैं। इसे मंदिर के कोने में रख दिया जाता है। इसे बोने से लेकर देखभाल तक घर की महिलाएं करती हैं। इस दिन पकवान बनाए जाते हैं। कटे हुए हरेले में से कुछ भाग छत पर रख दिया जाता है। घर में छोटों को बड़े लोग हरेले के आशीष गीत के साथ Harela लगाते हैं। इसे शुभ मानते हैं। गांव में या रिश्तेदारी में नवजात बच्चे को Harela भेजा जाता है। Harela Uttarakhand के कुमाऊं क्षेत्र में प्रमुखता से मनाया जाता है। इस दिन Harela की शुभकामनाएं देकर बुजुर्ग बच्चों को आशीर्वाद देते हैं। इस दिन लोग पौधा लगाते हैं। Harela पर्व की पूर्व संध्या पर डेकर पूजन की परंपरा भी निभाई जाती है। शास्त्रों के अनुसार कुमाऊं में Harela पर्व से ही श्रावण मास और वर्षा ऋतु का आरंभ माना जाता है। हरेले के तिनकों को इष्ट देव को अर्पित कर धन धान्य, दुधारू जानवरों की रक्षा और परिवार व प्रकृति की कुशलता की कामना की जाती है। Uttarakhand के दोनों मंडल कुमाऊं और गढ़वाल दोनों में ही यह त्यौहार मनाया जाता है। गढ़वाल क्षेत्र में इसे मोल संक्रांत के रूप में मनाया जाता है। धान झिंगोरे के खेतों को कीड़ों से बचाने के लिए मोल के पेड़ धान झिंगोरे के खेतों में रोपे जाते हैं। कुमाऊं मंडल में Harela पर्व की ज़्यादा मान्यता है। Harela को काटने के बाद घर के सभी सदस्य एक दूसरे को इससे पूछते हैं और लंबी उम्र और सुख समृद्धि की कामना करते हैं। Uttarakhand के चौमास यानी जुलाई में मनाए जाने वाले Harela त्यौहार का विशेष महत्व होता है। इस दिन से पहाड़ियों का सावन शुरू होता है। हिमाचल, नेपाल, Uttarakhand के लोगों के सावन ठीक हरेले के दिन से लगते हैं, क्योंकि पहाड़ियों के पंचांग में महासंक्रांति से बदलते हैं, इसलिए पहाड़ियों के सावन Harela के दिन से शुरू होते हैं। सावन में क्या है हरेले का महत्व, आइए बताते हैं आपको।
Harela पर्व प्रकृति से जुड़ा हुआ है। Uttarakhand में Harela पर्व से sawan मास की शुरुआत मानी जाती है। sawan मास के Harela पर्व का विशेष महत्व है। sawan भगवान शिव का प्रिय मास है और Uttarakhand को शिव भूमि भी कहा जाता है। Harela पर्व के समय shiv parivar की पूजा अर्चना की जाती है और धन्यवाद किया जाता है। इस पर्व को shiv Parvati के विवाह के रूप में भी मनाया जाता है। मान्यता है कि Harela जितना बड़ा होगा, कृषि में उतना ही फायदा देखने को मिलेगा। वैसे तो Harela को हर घर में बोया जाता है, लेकिन कुछ गांव में सामूहिक रूप से स्थानीय ग्राम देवता के मंदिर में भी Harela बोई जाती है। Harela पर्व प्रकृति की रक्षा को समर्पित lokparva है। पहाड़ के लोग प्रकृति का आभार व्यक्त करने के लिए Harela पर्व मनाते हैं। वृक्षारोपण पर जोर दिया जाता है। Harela के दिन सरकार और विभिन्न सरकारी और गैर सरकारी संस्थाएं वृक्षारोपण अभियान चलाती हैं। आप सभी को Harela की हार्दिक शुभकामनाएं। बने रहें हमारे साथ radio hindustan पर। सबको सिखाएं पेड़ लगाएं, सबको सिखाएं जल बचाएं।
Radio Hindustan.